तो यहां पी यह सारे जितने भी क्वेस्टन से जितने भी टॉपिक्स मैं आपके साथ डिसक्स कर रही हूं वह आपके एक्जाम परस्पेक्टिव से बहुत जादा इंपॉर्टन हो जाते हैं प्लस जो भी मैं आपको टोपिक अवेल कर रही हूं इससे को रिलेटेड आपको खुदको भी रिसर्च करते रहना है ठीक है ताकि आपकी प्रैक्टिस कांटीनियो रहे तिल दी एक्जाम और एक्जाम आपका डेफिनिटली बहुत अच्छा हो तो आये चलते हैं विद वेरी 1st 2024 से यह जो स्कीम है प्रधान मंत्री मात्र वंदन यूजना यह लागू होती है जिसमें कितना अमाउंट प्रोवाइड किया जाएगा तो दर डिसेबल प्रेगनेंट विमन तो दर विमन हूँ इस नौट कम्प्रीटली एबल एंड हूँ इस अलसो प्रेगनेंट उनको क चीज पता होना चाहिए कि सप्टेंबर मंत्र जो है दाट इस सेलिब्रेटेड आज नेशनल निट्रीशन मन्त तो अननन नेशनल नूट्रीशन मंत कि तौर पे सप्टेंबर मंत को सेलिब्रेट किया जाते इसलिए स्कीम लागू हूँ है जिसमें जो नॉर्मल विमन है जो को जो amount provide होगा that will be 6,500 तो 6,500 in total normal women को provide होगा disabled women को 10,000 amount ठीक है ताकि उनकी health अच्छी रहे after pregnancy after delivery जो बच्चा है और जो mother है उन दोनों की health अच्छी रहे उनको nutrition diet मिले during pregnancy तो इन सब को धान में रखते वे स्कीम को लागू किया गया है इसकी जो eligibility के गर मैं बात करो तो 40% disability होनी चाहिए या उससे ज्यादा complete disability पर 10,000 में लेगा बाकि जो normal women pregnancy normal women जो है उनको pregnancy की टाइम पर 6,500 रोपीज तो इस तरीके से यह ओल ओवर scheme का पूरा agenda है हमारे सामने next question जो हमारे सामने आता है your next current affair that is 8 new express ways to be built in state DPR approved on 29th of August तो 29th of August ने August को DPR ने approved किया है कि 8 नए express ways built होंगे in the state अब वो कहां कहां होंगे और team का main agenda क्या है वो में आपको बताती हूं तो यह new 8 new express ways को built करने का state में DPR ने जो approval दिया है वो basically announced जो हुआ है that is made in the budget by the BGP government government DPR इसमें total 2500 km express to be built in the state ठेक है financially यह approval मिल चुका है for the construction and this has been issued in the month of August right DPR of these express way has been prepared at the cost of about 30 crores तो in total 30 crores का budget पास हुआ है 2500 km का यह पूरा express way बनेगा जो कि approval मिला है for 8 new express ways right so it will be ready in amount of 30 crores it will take at least one year to prepare the DPR after this the government will start work on their construction and the construction of these express ways will give wings to the economic development of the state इसे economic development पी पड़ेगा इसको prepare करने का complete जो दिया गया है that is given to NHAI ठीक है DPR of Jaipur, Jodhpur and Pachpadra highways express ways ठीक है and DPR of proposed 8 express ways the state government will get it constructed the responsibility of DPR for 9th express way Jaipur, Jodhpur, Pachpadra has been given to NHAI the express way will be of 4 lanes and its length will be about 300 km यह जो प्लान है यह connect करेगा दिल्ली मुंबई express and Amritsar जामनगर expressway को through its express ways प्रोपोज जो express way है जो 8 new express way है वो कहां कहां बनेंगे वो भी मैं आपको बताती हूं पैनन पेपर आप अपने साथ रखिए और down करते रहेए तो सबसे पहला है कोडपुतली Kishnagala 181 km कोडपुत्ली जयापुर भीलवाडा which will be of 193 km ठीक है जयापुर भीलवाडा 193 km बीकानेर कोटपूतली की जब बात करती हूं तो 295 km ठीक है ब्यावर भरतपूर की बात करें तो 342 km राइट जालोर और जालावाड की बात करें तो 402 km अजमेर भासवाडा 358 km ठीक है और जयापुर फालोदी की बात करें तो 345 km श्री गंगा नगर और कोटपूतली की बात करें तो 290 km ठीक है तो इस तरीके से 8 एक्सप्रेस वेज को बनाया जाएगा जो कि कनेक्ट करेगा सीधा तो दिल्ली मुंबई एक्सप्रेस वे और सर्जाम नगर एक्सप्रेस वे तो इस तरीके से यह पूरा एजंडा है यह पूरा स्कीम है जिसके लिए 30 करोर रुपय का जो बजट है वो पास हुआ है बाइदी डीपी आर राइट ऑन 29 ओफ और ऑगस अज़सर चले आगे चलते हैं नेक्ट क्वेशन पर चलो जो जंधन स्कीम है उसको कंप्लीट हो चुके है 10 years और यह लॉंच हुई थी इन ऑगस्ट 2014 को तो 2014 में इट वस लॉंच्ट और अब इसको हो चुके हैं पूरे 10 साल कंप्लीट तो यह लॉंच जब हुई थी ऑगस्ट 2014 में इसमें फाइनेंशल इंक्लूजन दा ओफ विमन, यूथ और marginalized communities, जन्धन यूजना definitely 10 years इसको कंप्लीट हो चुके हैं और यह announce की गई थी बायार प्राइम मिनेस्टर नरेंद्र मोधी जी फ्रॉम रेड फोर्ट on 15th, 15th of August 2014 को अब यह इसने 10 साल कंप्लीट किये हैं इसमें in total 53.13 जो करोर अमाउंट है वो already इसमें इन्वेस्ट हो चुक 53.13 करोर अकाउंट है वो इसमें के अंडर उपन हो चुके थे और इस अकाउंट को zero amount, zero balance पे उपन किया गया था और इसको बहुत सारे purposes के लिए भी यूज कर सकते थे आप and this is done for the DBT in government schemes and this account is linked to Aadhaar का दिचल, ठीक है तो इस तरीके से ये पुरा scheme था जिसको total 10 साल complete हो चुके है specifically इसमें women, youth and marginalized communities इन के लिए उपन किया गया था and it was announced by Prime Minister Narendra Modi ji from Red Fort on 15th August 2014, ठीक है तो इचीज आपको धान में रखनी है अगला जो question है हमारा that is next is who has been elected unopposed in the Rajya Sabha election held on one seat from Rajasthan तो Rajasthan से किस person का, किस candidate का Rajya Sabha election में unopposed selection हुआ है, elect हुए है ठीक है so he is Ravneet Singh Bittu, so Ravneet Singh Bittu a union minister है of the state for railways and food processing in the central government and BJP has filed him from Rajasthan as a Rajya Sabha, Rajasthan Information Commission और उनको candidate बनाया गया है and he was elected unopposed originally जो Ravneet Singh Bittu है वो पंजाब से है at present all the 10 seats of Rajya Sabha from Rajasthan have been filled 10 की 10 seats filled हो चुकी है इस victory के बाद अब in total there are 5 MPs from the state and have been included in the union cabinet so this is all about Ravneet Singh Bittu who was elected unopposed in the Rajya Sabha election held on one seat from Rajasthan, ठीक है next is who has become 45th new governor of the state on July 31st 2014 sorry 2024 so 2024 on July 31st 2024 को कौन सी governor बने है राजस्थान के the 45th governor of Rajasthan and that is Haribau Kishan Rao Bagde so Haribau Kishan Rao Bagde has become the 45th new governor of the state अगर मैं इनका overall बात करूं all about him ठीक है और उन्होंने replace किया है 2-3 कलराज मिश्र जिनका टर्म जो है वो end हो चुका था रिसेंटली रिसेंटली प्रेसेडेंट द्रॉपदी मॉर्म ने अपॉइंट किया है 9 governors of 9 states and administrators of 2 union territories of the country तो इस तरीके से रिसेंटली 9 states में 9 administrators को select किया है and 2 union territories में से मतलब 2 union territories के administration को and 9 states के governors को अभी recently appoint किया गया था बाइदी प्रेसेडेंट द्रॉपदी मॉर्म जिसमें से एक राजस्तान के 45th governor है हरी भाव किशनराव बागडे next is where was the state level police officers conference organized on 29 30 august 2024 29th august 2024 29th august or 30th august 2024 को state level police officers के conference organized की थी वो कहां हुई थी वो हुई थी RIC Jayapur में ठीक है so your conference was conducted in Jaipur RIC Jaipur basically RIC stands for Rajasthan International Center Jaipur on 29th august 2024 the conference was inaugurated by the chief minister Mr. Sharma Bhajan Lal Sharmaji and the theme of the conference which was that is policing with excellence the way forward and there were various sessions were held in the conference on cyber security dark web deep fake cyber crimes etc so these are presented through presentations a lot of presentations were there and the presentation was basically given on operation operation antivirus conducted in Bharatpur division ठीक है तो इस तरीके से यह overall इसका agenda था पूरा target जो था पूरा purpose जो था of conducting this conference is to stand against all these crimes which are there in which are there nowadays right so इस तरीके से यह पूरा conference organized होता है on at Rajasthan International Center Jaipur next is who has become the new state president of Rajasthan on 28th July 2024 so 28th July 2024 को कौन किसको president बनाया गया of Rajasthan ठीक है so that is Madan Rathor the president who has become the president the state president of Rajasthan is Madan Rathor and this was appointed on and he was appointed on 28th July 2024 Rajasthan के MP Madan Rathor has been made the new state president of BJP in place of CP Joshi CP Joshi के place पे इन को चूस किया गया है and Radha Mohandas Agrawal has been made the new state in charge of BJP तो Radha Mohandas Agrawal को बनाया गया है new state in charge of BJP ठीक है तो इस तरीके से you have to keep in mind these names these are the popular personality current affairs के regarding में अगर अगर हम बात करें तो झाल